सुप्रभात बच्चों, आज हम कक्षा तीन, विषय हिंदी पाठ दो, मीठे बोल, यह कहानी थी जो हमने पढ़ ली। आज हम इसका अभ्यास कार्य करेंगे। तो आइए देखते हैं अभ्यास कार्य में क्या है। सबसे पहले है शब्दार्थ। क्या है सबसे पहले? शब्दार्थ। पहला शब्द क्या है? दयालु। क्या है? दयालु। दयालु कौन होता है? दया करने वाला, जो सभी पर दया करे उसे कहते हैं दयालु। दानी, दान करने वाला, जो सभी को कुछ ना कुछ दान करे उसे कहते हैं दानी। कारोबार। कारोबार कार्य या फिर व्यापार। निर्बल। निर्बल कौन होता है? कमजोर। बेईमान। बेईमान झूठा। धूर्त। धूर्त चालाक। लोमड़ी धूर्त थी ना, चालाक थी, ज्यादा चालाक बन रही थी तो धूर्त। अकड़ना। अकड़ना क्या होता है? घमंड करना। अकड़ना घमंड करना। दर्द। दर्द होता है पीड़ा। दर्द पीड़ा। अब नीचे शब्द दिए हुए हैं, उच्चारण के लिए शब्द हैं, ये मैं बोलूंगी, आपको मेरे पीछे बोलने हैं। निर्बल, क्या है? निर्बल। धूर्त, दर्द, अकड़कर, अंदर, चींटे, मूर्ख, शिकायत। क्या है? शिकायत। आगे प्रश्न दिए हुए हैं, सोचें और बताएं। यहाँ पे कुछ प्रश्न हैं, उनके उत्तर आपको बताने हैं, किसका उत्तर क्या होगा। पहला प्रश्न है, खरगोश को गुड़ खाते हुए किसने देखा? खरगोश को गुड़ खाते हुए लोमड़ी ने देखा। किसने देखा? लोमड़ी ने। क्या आएगा इसका उत्तर? खरगोश को गुड़ खाते हुए लोमड़ी ने देखा। लोमड़ी बाजार की तरफ क्यों गई? क्यों गई थी लोमड़ी बाजार में? लोमड़ी बाजार की तरफ गुड़ ले। दोबारा देखते हैं, लोमड़ी बाजार की तरफ क्यों गई? क्यों गई थी लोमड़ी बाजार की तरफ? लोमड़ी बाजार की तरफ गुड़ लेने गई। क्यों गई? गुड़ लेने। दुकानदार ने लोमड़ी के बारे में क्या सोचा? क्या सोचा था दुकानदार ने लोमड़ी के बारे में? दुकानदार ने सोचा कि यह लोमड़ी तो बहुत चालाक है। क्या सोचा? कि यह लोमड़ी तो बहुत चालाक है। अब आगे देखो, नीचे रिक्त स्थान दिए गए हैं, उनको आपको भरना है। और क्या भरना है इनमें? ये ऊपर शब्द दिए हुए हैं ना, जंगल, धूर्त, निर्बल और मूर्ख। तो इनमें से कौन सा किसमें आएगा? तो देखते हैं, आइए। मैं उसकी तरह क्या नहीं हूँ? निर्बल नहीं हूँ। क्या नहीं हूँ? निर्बल। पहले में क्या जाएगा? ये वाला निर्बल, नी ऊपर ब ल, निर्बल। मैं उसकी तरह निर्बल नहीं हूँ। यह लोमड़ी क्या है? धूर्त। क्या आ जाएगा इसमें? धूर्त। ये दूसरे नंबर वाला आ जाएगा इसमें, धूर्त। वह रेगिस्तान की ओर भागते हुए चिल्लाई। किसकी ओर भागते हुए चिल्लाई? जंगल। क्या आ जाएगा तीसरे में? जंगल। वह जंगल की ओर भागते हुए चिल्लाई। खरगोश तो क्या है? मूर्ख। इसमें क्या आ जाएगा? मूर्ख। खरगोश तो मूर्ख है। अब अगला प्रश्न है, किसने कहा? ये जो लाइनें दी हुई हैं, ये बताना है आपको किसने कही। आप बहुत दयालु हैं। किसने कहा था ये? खरगोश ने। शाबाश। किसने कहा था? खरगोश ने। अगला है, मैं निर्बल नहीं हूँ। क्या नहीं हूँ मैं? मैं निर्बल नहीं हूँ। तो ये किसने कहा था? लोमड़ी ने। वेरी गुड। किसने कहा था? लोमड़ी ने। अगला है, बैठो बैठो, मैं तुम्हें गुड़ देता हूँ। किसने कहा? दुकानदार ने। किसने कहा? दुकानदार ने। आगे प्रश्न दिए हैं, इनके उत्तर बताने हैं। खरगोश ने गुड़ की भेलियों को देखकर क्या सोचा? खरगोश ने गुड़ की भेलियों को देखकर सोचा कि कितना अच्छा हो अगर मुझे थोड़ा सा गुड़ खाने को मिल जाए। क्या सोचा? कि कितना अच्छा हो कि मुझे थोड़ा सा गुड़ खाने को मिल जाए। लोमड़ी ने दुकानदार से क्या क्या कहा? लोमड़ी ने दुकानदार से कहा कि तुम बेईमान हो, मिलावट करते हो, सामान कम तोलते हो, मैं तुम्हारी शिकायत करूँगी। क्या कहा लोमड़ी ने दुकानदार से? लोमड़ी ने दुकानदार से कहा कि तुम बेईमान हो, सामान कम तोलते हो, मिलावट करते हो, मैं तुम्हारी शिकायत करूँगी। लोमड़ी की बातें सुनकर दुकानदार ने क्या कहा, क्या किया? लोमड़ी की बातें सुनकर दुकानदार ने क्या किया? लोमड़ी की बातें सुनकर दुकानदार ने उसे गुड़ का एक बोरा दिया जिसमें क्या लगे हुए थे? चींटे। हाँ, जिसमें बहुत सारे चींटे थे। तो दोबारा देखो, लोमड़ी की बातें सुनकर दुकानदार ने उसे गुड़ का एक बोरा दिया जिसमें बहुत सारे चींटे थे। दुकानदार के स्थान पर अगर आप होते तो लोमड़ी की बातें सुनकर क्या करते? तो क्या करते? हम भी लोमड़ी को क्या करते? डंडे से मारकर भगा देते। शाबाश। तो दुकानदार की जगह कर अगर हम होते तो हम लोमड़ी को डंडे से मारकर भगा देते। आगे भाषा की बात वाले प्रश्न है, तो देखते हैं क्या है इसमें। पाठ में धूर्त, मूर्ख आदि शब्द आए हैं। आए ना शब्द ये? इनमें र वर्ण का हलंत रूप, र वाले आगे वाले वर्ण पर रूप बदलकर लिखा गया है। जैसे धूर्त, र आधा है इसमें, अब हलंत है तो इसको कैसे लिख दिया? आगे वाले वर्ण के ऊपर। इसी प्रकार निम्नलिखित शब्दों को पढ़ें और समझें। तो नीचे शब्द दिए हुए हैं, इनको आपको समझना है। तो देखते हैं, देखो, धू फिर र हलंत रूप में है और त, ये जो हलंत रूप में है ये अगले अगले वर्ण के ऊपर चला गया तो क्या बन गया? धूर्त। ऐसे द, र हलंत रूप में और फिर द, है ना? तो ये र जो है ये हलंत रूप में ऐसे लिखा जाएगा अगले वर्ण पर तो क्या बन गया? दर्द। मुँह, ये र हलंत, फिर ख, ये र फिर ऐसे ऐसे हो जाएगा तो क्या बन जाएगा? मूर्ख। पू, र, ब, अब र हलंत ये व के ऊपर चला गया और क्या बन गया? पूरव, पूर्व। तो इस प्रकार से अगर र हलंत रूप में हो तो वो अगले वर्ण के ऊपर लिखा जाता है। धन्यवाद।